नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। स्वागत करती हूँ अपने सारे दोस्तों का आपके अपने ही चैनल मी Saheli पर। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ पोहे के चिप्स की बहुत ही बेहतरीन रेसिपी, जिसे सस्ते में ढेर सारा बना के तैयार कर सकते हैं और खाने में इतना टेस्टी होता है कि एक बार खा लेंगे तो बार बार बनाना चाहेंगे। और बनाने में कोई भी झंझट नहीं है, बस घर में पड़े कुछ सामानों से ही बना के आप टेस्टी सा चिप्स तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ली हूँ दो कप पोहा। पोहा आपके पास जो भी है, मोटा वाला पतला वाला, आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर दो कप ली हूँ, आप इसी तरीके से ढेर सारा बना के तैयार कर लीजिएगा। तो वीडियो को अच्छे से देख के समझ के उसके बाद आप पोहे का चिप्स बनाइएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करती हूँ। यहाँ पर ले ली हूँ पैन और पैन को गर्म करके इसमें हमें डाल देना है पोहे को और इसे ड्राई रोस्ट करना। इसमें कोई घी तेल कुछ भी नहीं डालना है और बहुत ज़्यादा इसे भूनना भी नहीं है। इतना भूनिएगा कि इसमें जो हल्का नमी है वो निकल जाए और ये थोड़ा सा कुरकुरा सा हो जाए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर पोहे को दो मिनट से ज़्यादा नहीं भूनना है। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा और हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगेगी। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, ऑल को ज़रूर दबाइएगा, तभी अगला वीडियो हमारा आपके पास जाएगा और आप हमारे वीडियो को देख पाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर पोहे हमारे अच्छे से भून के तैयार हो गए। इसे भूनते हुए बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो इसे खाली कर ली हूँ दूसरे बर्तन में, वापस से फिर से पैन को चढ़ा दी हूँ। अब यहाँ पर जितना हमारा पोहा है उसका चौथा से पाँचवा भाग हमें लेना है साबूदाना। साबूदाना का मात्रा थोड़ा कम ही लेना है। तो यहाँ पर साबूदाना करीब पचास ग्राम ली हूँ। पचास ग्राम साबूदाने को अच्छे से रोस्ट करना है। इसे भी बहुत ज़्यादा हमें नहीं भुनना है, बस एक दो साबूदाना चटकने लगे इतना ही देरी से भी भून के हमें लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, साबूदाना भी हमारा अच्छे से हो चुका है। पैन गरम रहता है, बहुत जल्दी भून जाता है। तो इसे भी निकाल लेती हूँ पोहे के साथ। और अभी दोनों चीज़ को ठंडा करके और इसका एकदम बारीक पाउडर बना के तैयार करना है। तो चलिए फ्रेंड्स, पोहे को ठंडा कर लेती हूँ। पोहा हमारा अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब इसे डाल लेना है मिक्सर जार में और इसका एकदम बारीक सा हमें पाउडर बनाना है। इसे पीसने में कोई भी दिक्कत नहीं होगा, बहुत अच्छा सा इसका एकदम आटा के जैसा बन जाता है। तो फ्रेंड्स, आपको बहुत सारे पापड़ की रेसिपी चाहिए और चिप्स की रेसिपी चाहिए तो हमारे चैनल पर ढेर सारा है। सारे चीज़ के पापड़ बना के मैं डाली हुई हूँ। बहुत ही नया नया तरीका का पापड़ का वीडियो है। आपको कोई भी वीडियो चाहिए होगा और आपको खोजने में दिक्कत हो रहा होगा तो फ्रेंड्स आप हमें कमेंट करेंगे, मैं उस वीडियो का लिंक आपको प्रोवाइड कराऊंगी। आप वीडियो को वीडियो के लिंक को टच करके और हमारे वीडियो को देख पाएंगे। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही बारीक से इसे पीस के ली हूँ, फिर भी इससे एक बार छान लेना है। तो चलिए इस तरीके से छन्नी पे डाल के अच्छे से छान लेती हूँ।
और इसमें जो मोटा दाना साबूदाने का एक दो रह गया होगा उसे निकाल देना है। देखिए कुछ इस तरीके का। तो फ्रेंड्स, आपको केला का चिप्स बनाना है, सन ड्राइड केला का चिप्स जिसे आप साल भर स्टोर करके रखना चाहते हैं तो उसका भी वीडियो अपलोड की हुई हूँ। आप लोग को चाहिए होगा तो कमेंट कीजिएगा, मैं उसका लिंक आप लोगों को दूंगी। तो सबसे पहले क्या करना है, हमें इसका नाप कर लेना है। किसी भी कप या कटोरी से आप इस पाउडर को नाप के लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस वाले कप से नाप रही हूँ। अब इससे दो कप पोहा ली थी और थोड़ा सा साबूदाना, तो पीसने के बाद ये थोड़ा कम हो जाता है। तो दो कप में थोड़ा सा ये कम होगा। नाप के क्यों लेना है कि जब तक आप नाप के नहीं लेंगे तो इसका सही मात्रा आपको समझ में नहीं आएगा और आपका चिप्स अच्छा नहीं बनेगा। तो देखिए थोड़ा सा कम दो कप हमारा ये पाउडर है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब इसी अनुसार से पानी हमें लेना है। तो यहाँ पर देखिए दो कप पानी डालूंगी। जितना हमारा पोहे का पाउडर बन के आता है उतना बराबर मात्रा में हमें पानी को गर्म करना है। यहाँ पर दो कप पानी डाली हूँ। पानी का मात्रा ना ही ज़्यादा करना है ना ही आपको कम रखना है, क्योंकि कम रखिएगा तो भी अच्छा नहीं बनेगा। तो इसके लिए इसमें डाली हूँ स्वाद के अनुसार नमक और इसमें डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच जीरा। तो फ्रेंड्स, इस चिप्स का सबसे मेन पार्ट यही है कि इसका पानी बहुत ही अच्छे से बनाना है आपको। ये है सफ़ेद तिल, तो छोटा चम्मच से दो चम्मच डाल रही हूँ, बड़े वाले चम्मच से आप एक चम्मच डाल लीजिएगा। और इसे एक, एक बार मिक्स कर देती हूँ अच्छे से। उसके बाद इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच भर के कश्मीरी लाल मिर्ची। तो इससे फ्रेंड्स हमारे चिप्स को बहुत ही अच्छा कलर मिलेगा और ये तीखा भी नहीं होता है। तो कश्मीरी लाल मिर्ची आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसके जगह पे ऑरेंज कलर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये है पापड़ खार। तो पापड़ खार ये छोटे वाले चम्मच से दो चम्मच डाल रही हूँ। पापड़ खार के वजह से हमारा चिप्स जो है खास्ता बनेगा, अच्छा बनेगा। आपके पास नहीं है पापड़ खार तो आप बेकिंग सोडा का इस्तेमाल यहाँ पर कर सकते हैं, लेकिन उसका मात्रा बहुत कम डालिएगा, पिंचे चुटकी से बस से दो चुटकी डाल लीजिएगा। तो अब पानी को हमें अच्छे से गर्म होने देना, उबलने देना है, जिससे कि इसमें पापड़ खार जो पड़ा है वो अच्छे से पक जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, अब पानी हमारा अच्छे से उबल चुका है। गैस को कम कर दी हूँ, अभी बंद नहीं की हूँ। अब इसमें डाल देना है हमें सारे आटे को और डालने के बाद गैस को बंद कर देना है और पानी के साथ आटे को अच्छे से मिक्स करना है। तो इतना पानी में ना ही ये पानी ज़्यादा होगा ना ही कम होगा, इसमें अलग से पानी भी नहीं लगेगा और बहुत ही अच्छे से आटा तैयार हो जाएगा हमारा पोहे का। तो पानी जितना आपका पोहे का पाउडर है उतना बराबर मात्रा में आप पानी डालिएगा, ना ही पानी कम होना चाहिए ना ही पानी ज़्यादा होना चाहिए। तो ये सब सारे चीज़ को अच्छे से समझ के, वीडियो को अच्छे से देख के आप रेसिपी बनाएं। कोई भी रेसिपी पापड़ का हो या चिप्स का हो तो एकदम सही बन के आएगा। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से मिक्स करके इसे थोड़ा देर के लिए पाँच मिनट के लिए ढक के छोड़ती हूँ, जिससे कि बढ़िया से फूल जाए आटा और थोड़ा सा ठंडा भी हो जाए। तो पाँच मिनट इसे ढक के छोड़ना है, बहुत ज़्यादा समय नहीं ढकना है, जिससे साबूदाना जो इसमें पड़ा है वो भी फूल जाएगा। पाँच मिनट हो चुका है, अब इसे चेक कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से ये फूल चुका है। अब इसे दूसरे बर्तन में निकाल लेती हूँ। देखिए बहुत ही अच्छा है, नहीं बहुत ज़्यादा सख्त है, नहीं बहुत ज़्यादा गीला है। तो इसे दूसरे बर्तन में निकाल के और इसे मसल मसल के अच्छे से सॉफ्ट करना है, जैसे हम लोग आटा लगाते हैं उस तरीके से एकदम चिकना करना है। तो ये गरम है, इसके लिए आप कोई भी इस तरीके का बर्तन ले लें, थोड़ा हल्का सा तेल से चिकना करके आप इस तरीके से मल लें। एकदम चिकना करना है, जिससे कि इसका चिप्स जब आप बनाएं तो वो फटे ना, अगल बगल से बहुत ही ज़्यादा चिकना चिकना सा चिप्स बने। और पोहे का चिप्स, पोहे का कुरकुरे, पोहे के पापड़ बहुत ही ज़्यादा खस्ता लगता है फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा हल्का होता है खाने में। तो देखिए इस तरीके से इसे मसल मसल के तैयार कर लेती हूँ। तो पोहे का चकली भी डाली हुई हूँ, पोहे का कुरकुरे भी डाली हुई हूँ। तो आप लोगों को हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो एक बार ज़रूर चेकआउट कीजिएगा, आपको ढेर सारा रेसिपी मिलेगा, जिसमें ज़्यादातर पापड़ के सेवई की रेसिपी भी है फ्रेंड्स। तो सेवई भी बनाना चाहते हैं होममेड सेवई घर में तो उसका भी रेसिपी डाली हुई हूँ। चाउमीन बनाना चाहते हैं घर में तो उसका भी डाली हुई हूँ वीडियो। हर तरह का वीडियो हमारे चैनल पर है, आप ज़रूर देखें। तो देखिए अभी इसका छोटा छोटा सा बॉल्स बना के ले लेना है और बाकी को ढक के रखना है, क्योंकि ये ज़्यादा ठंडा हो जाएगा तो इसे आप बेल नहीं पाएंगे। और एक को बेल लेती हूँ, एकदम पतला बेलना है क्योंकि इसका चिप्स बनाना है हमें, तो थोड़ा सा खास्ता रहेगा। तो इस तरीके से दबा के उसके बाद एकदम पतला रोटी इसका पहले बना लेना है। आज मैं चिप्स काटने का तरीका भी आपको इतना अच्छा बताऊंगी कि आप सोचेंगे काश पहले पता होता। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से बेलते हुए एकदम पतला रोटी कर लेती हूँ इसका। तो यहाँ पर एकदम पतला हो चुका है। अब कट करके दिखाती हूँ। तो कट करने के लिए आप पिज़्ज़ा कटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हर कोई के पास पिज़्ज़ा कटर नहीं होता है, तो उसके लिए भी यहाँ पर एकदम आसान तरीका अपनाने वाली हूँ, जो कि हर घर में ज़्यादातर मिलता ही मिलता है, और उससे ही मैं आपको कट करके दिखा रही। देखिए फ्रेंड्स, एकदम पतला रोटी के जैसा है।
तो देखिए यहाँ पर जो चिप्स काटने वाला आता है इस तरीके का कटर, इसके जो बगल में ये रहता है उसी से इसे कट करके दिखाती हूँ आपको। और इसका जो डिज़ाइन आता है बहुत ही ज़्यादा मोटा मोटा, बहुत ही अच्छा इसके किनारे से एकदम कटिंग आता है। देखिए इसी तरीके से कट कर ले रही हूँ। तो आज से पहले आपने ऐसा तरीका देखा था फ्रेंड, जो कोई के लिए नया तरीका है ये, तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा किनको किनको पसंद आया। तो इसी तरीके से इसे हटा देती हूँ और हल्का सा तिरछा में इसे कट कर देना बर्फ़ी के आकार का। आप अपने पसंद से इसे चौकोर भी कट काट सकते हैं, जैसे चाहते हैं वैसे काट सकते हैं, गोल गोल भी काट सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमारा चिप्स बनके तैयार हुआ है। देखने में काफ़ी सुंदर, इसका कलर भी बहुत अच्छा आता है। तो चलिए सारे चिप्स को बना के फिर आपको दिखाती हूँ। इसी तरीके से सारे लोई के को बेल के फिर से चिप्स कट कर लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, सारे चिप्स बन के हमारे तैयार हो गए हैं और इसे पॉलीथीन पर डाल के और धूप में डाल दी हूँ सूखने के लिए। पॉलीथीन पर तो नहीं डाली हूँ, थाली में डाली हूँ फ्रेंड्स। अच्छे से सूख जाता है हमारा चिप्स, तो उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी। एक तरफ जब सूखेगा तो दूसरे तरफ पलट के सुखाना है। चिप्स हमारा यहाँ पर सूख के तैयार हो गया है। सूखने के बाद भी इसका कलर देखिए कि कितना प्यारा है। इसे आप डब्बे में बंद करके रख लें और जैसे चिप्स फ्राई करके खाते हैं वैसे खाएं। तो चलिए फ्रेंड्स, आपको फ्राई भी करके दिखाती हूँ। फ्राई करने के लिए तेल हमारा गरम है, इसमें डाल दी हूँ थोड़ा सा चिप्स। और देखिए कितना फूला है, इसका साइज एकदम डबल हो जाता है। तो इसी तरीके से दोनों तरफ से अच्छे से इसे फ्राई कर लेना है और निकाल लेना है। तो चलिए फ्रेंड, थोड़ा सा और चिप्स को डालती हूँ कढ़ाई में। तो यहाँ पर चिप्स हमारा फ्राई हो चुका है, काफ़ी अच्छा खास्ता। अच्छा लगा होगा वीडियो तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, भूलिएगा नहीं। मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.